अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का Lubna kitchenn में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लाई हूँ mutton dum biryani गोश्त की। तो कोई भी ओकेजन हो, ईद का हो या दावत हो आपके घर में, तो इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई करें। और ये बहुत ही टेस्टी और लजीज बिरयानी बनकर तैयार होती है। और ये मेरे एक व्यूअर सब्सक्राइबर हैं, उनकी रिक्वेस्ट पर मैंने ये वीडियो बनाई है। तो देखिए मैं ये मटन बिरयानी कैसे बनाती हूँ। तो हमें लेना है एक किलो गोश्त, जिसमें हड्डियाँ भी हों और गोश्त भी हो और चिकनाई भी हो। तो इसको बनाएं इस तरीके से बनाएंगे तो ये बहुत फ्ले फ्लेवरफुल बनेगी। तो मैंने गोश्त को धोकर क्लीन कर लिया है। इसमें डाला अदरक लहसुन का पेस्ट एक दो चम्मच और दो टमाटर हैं जिसे मैंने बारीक काट लिया था। और आप अपने हिसाब से हरी मिर्चें लीजिए जितना आपको ज़रूरत है। और ये डाला मैंने नमक दो दो चम्मच। ये एक किलो के हिसाब से मैं बता रही हूँ। तो इसके अंदर जाएगा आधा किलो दही। फिर अब इसको मैं इसके अंदर फिर डालूँगी। ये देखिए मैंने खड़े गरम मसाले भी ले लिए हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। दो चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी एक चम्मच बड़ा और दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। या आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी इसको ले सकते हैं। ये सब इसमें डालिए और हाथों से अच्छी तरीके से इसे मिक्स कीजिए। तो फिर इसे हम मैरिनेट करने के लिए रखेंगे आधे घंटे के लिए, या अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं। फिर ये मैंने आठ प्याज काट ली थी, आठ से दस प्याज काट लीजिए। फिर उसको ब्रिस्ता बना के रखिए। मैंने एक आलू भी काट लिया था इस तरीके से और उसे भी फ्राई करके रख लिया है। अब ये मेरा मैरिनेशन तैयार हो गया है। तो फिर मैंने इसे गरम तेल में सब चीज़ ऐसे ही डाल के इसे कुकर में गोश्त गलने के लिए रख दिया। अब एक पतीले में पानी लीजिए, फिर उसमें मैंने डाला नमक। नमक ज़्यादा डालिए ताकि थोड़ा पानी खारा लगे। जब चावलों के लिए हमने पानी उबालने के लिए रखा है उसमें गरम मसाले डालिए। और फिर ये मैंने एक किलो चावल पहले से ही भिगोकर आधे घंटे पहले रख दिए थे। अब पानी में उबाल आ रहा है तो मैं इसमें डालूँगी हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्ची।
सब चीज़ें डाल के चावल भी डाले। अब इसको उबालने के लिए हम थोड़ी देर छोड़ेंगे। अब ये देखिए, ये हमारे 80 परसेंट कुक होने चाहिए चावल। तो ये पक गए हैं। ये देखिए, इस तरीके से चेक कीजिए, 80 परसेंट कुक होने चाहिए। अब मैं इसे छान लूँगी। अब ये गोश्त भी मैंने देखा तो गल गया है गोश्त, थोड़ा सा पानी है। मैं इसे चूल्हे पे रखूँगी और इसके अंदर ये प्याज को मैंने बिरिस्त, बिरिस्ता जो बन गया है तो उसको मैंने हाथ से मसल लिया था और वो इसमें डाल के मैं इसे पकने के लिए छोड़ूँगी। फिर मैंने इसके अंदर एक नींबू डाला बड़े साइज़ का। फिर ये मैंने तेल भी अलग कर लिया था मसाले से। अब मैं ये चावल भी मेरे उबल के तैयार हैं। मैंने एक पैन में, एक बड़ी पतीली में पहले चावल डाले नीचे, उसको थोड़े से आधे चावल हमें नीचे डालने हैं। फिर इसके ऊपर जो मैंने तेल निकाला था आ, मसाले का तेल अलग कर लिया था तरी, तो वो डाली थोड़ी सी। फिर मैं इस पर गोश्त को डालूँगी, पूरी लेयर बना दूँगी गोश्त की, अच्छे से करके फैला दूँगी गोश्त को। गोश्त का जो मसाला है उसका अच्छे से पूरा हमें इसको फैला देना है। फिर मैं ये आलू काट के इसके ऊपर बिछा दूँगी अच्छी तरीके से। सब आप गोश्त में नमक मिर्ची सब अपने हिसाब से टेस्ट कर लीजिए, जिस चीज़ की ज़रूरत हो सब चीज़ बराबर होनी चाहिए। और फिर इस पर हरा धनिया डालिए, पुदीना डालिए और गरम मसाला छिड़किए। और थोड़ी सी वो तरी जो मैंने पहले निकाल के रख ली थी गोश्त में से, थोड़ी सी वो डालिए और थोड़ी सी बचा के रखिए। थोड़ी सी ये तरी भी डाल दीजिए, आधी तरी इसमें से इसमें गोश्त में डालिए। ये बिरयानी बहुत बेहतरीन बनी थी, आप भी इस मेरी तरीके से बनाइए, इंशाल्लाह आप लोगों को भी पसंद आएगी। फिर इसके ऊपर चावल की दूसरी लेयर भी हमें अच्छी तरीके से डाल के फैला देनी। अब मैंने ये फूड कलर ले लिया है थोड़ा सा पीले कलर का, फिर वो भी डाल दिया। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। फिर मैंने इस पर डाला थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर एक चम्मच छिड़क दिया और फिर हरा धनिया और पुदीना डाल के छिड़क दिया और हरी मिर्चें डाल दी इसके ऊपर। फिर उसके बाद मैंने ये जो तरी मैंने निकाली थी ये मैंने इस पर डाल दी।
इस तरीके से, अच्छी तरीके से आप डाल दीजिए सारी की सारी तरी। अलग से कोई तेल डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। फिर इस पर मैंने डाली ब्रिस्ता, जो मैंने थोड़ी सी प्याज बचा के रख रखी थी, और फिर हमें इसे दम देना है। तो मैंने एक कपड़ा लगा लिया, उसके ऊपर वो रखा ढक्कन, और इसको अब हमें पाँच मिनट तेज़ आंच पे और आधा घंटा स्लो आंच पे तवा रख के हमें दम देना है। और फिर देखिए बिरयानी तैयार हो गई, माशाल्लाह से बहुत अच्छी बिरयानी बनी थी। तो आप लोग भी मेरे तरीके से बनाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी डिश को लाइक कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको मेरी बिरयानी कैसी लगी। आप भी मेरे उसी तरीके से बनाइए जिस तरीके से मैंने आपको बताया है। इंशाल्लाह आपकी भी अच्छी बनेगी बिरयानी। और जो मेरे सब्सक्राइब जिन्होंने इसकी फरमाइश की थी तो वो भी आप देख सकते हो कि मैंने ये बिरयानी आपके लिए बना ली है। तो अल्लाह हाफिज़।